दोस्तों नमस्कार। दोस्तों यदि आप 750 स्क्वायर फीट का मकान बनाने का प्लान कर रहे हैं तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके 750 स्क्वायर फीट के मकान को बनवाने में कितना क्विंटल सरिया लगेगा, आज के भाव के हिसाब से कितने रुपए का लगेगा। जिसमें दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आपके कॉलम में कितना सरिया लगेगा, प्लिंथ बीम यानी कि जो नीचे का पेडी लेवल पे, कुर्सी लेवल पे जो हम बीम प्रोवाइड करते हैं उसमें कितना सरिया लगेगा, टॉप बीम यानी अपने मकान की हाइट पर जो बीम प्रोवाइड करते हैं उसमें कितना सरिया लगेगा, फाउंडेशन यानी कि अपने मकान का जो कॉलम खड़ा हम कर रहे हैं उसके नीचे का जो बेस बनाते हैं उसमें कितना सरिया लगेगा। प्लस दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि 750 स्क्वायर फीट के मकान में छत में कितना सरिया आपके लगेगा। दोस्तों 750 स्क्वायर फीट में अपना जो सरिया लगने वाला है उसको एग्जैक्ट और सटीक कैसे निकालें, इसके लिए दोस्तों मैं एक सरल साइज़ ले रहा हूँ। आपका जो भी प्लाट का साइज़ है, लेकिन दोस्तों अपना उससे कुछ लेना देना नहीं है। आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपका जो प्लाट है वो 700 स्क्वायर फीट का क्षेत्रफल का है, ठीक है। लंबाई चौड़ाई तो दोस्तों मैं आपको सरलता से सटीकता से अपना शरीर का कुछ निकाल सकूं, आपको समझा सकूं, इसके लिए दोस्तों मैं आपको समझाने के लिए ये 15 बाय 50 का एक लंबाई चौड़ाई के हिसाब से मैं ये साइज़ ले रहा हूँ अपने एक प्लाट का, जिससे कि दोस्तों मैं आपको अच्छी तरह से समझा पाऊँ। तो दोस्तों ये मान लीजिए अपना 50 बाय 15 का प्लाट है, ठीक है, जिसमें अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो अपना 750 स्क्वायर फीट का क्षेत्रफल बनता है। आखिरकार दोस्तों अपने 750 स्क्वायर फीट में यानी कि 15 बाय 50 में कितना लगभग कॉलम आता है उसको भी हम देख लेते हैं। टोटल कितना वर्क होगा दोस्तों जहां अपने को स्टील की स्टील की रिक्वायरमेंट रहेगी। सभी वर्क को हम एक बार एक एक करके जोड़ लेते हैं, जिससे कि दोस्तों हम अपना सरिया है एग्जैक्ट निकाल सके। दोस्तों आपको वीडियो पूरा देखना है, बिल्कुल भी ध्यान से देखना है, बिल्कुल भी दोस्तों आपको वीडियो स्किप ना करना है, ठीक है। इससे कि दोस्तों होता होगा क्या है कि मैं जो कैलकुलेशन करूँगा इससे आपको भी कुछ ज्ञात रहेगा, आपको भी कुछ अनुभव रहेगा कि इस प्रकार से अपना वर्क होता है अपने कार्य का, और इस, इस कार्य में अपना सरिया लगता है और इस इस कार्य को इस प्रकार से जोड़ा जाता है। तो देख लेते हैं सर्वप्रथम कॉलम का। तो जैसा कि दोस्तों कॉलम की अगर बात करें तो साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट के मकान में लगभग अपना एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस यानी कि लगभग दस खड़े कॉलम आ जाते हैं, ठीक है। इस प्रकार से दोस्तों इसकी लेंथ की अगर बात करें तो 18 फीट इसको मान के चल सकते हैं, जो कि दोस्तों अपना बनता है 180 फीट। अठारह फीट कैसे होता है एक बार इसको भी देख लेते हैं कि 18 फीट हो कैसे रहा है। तो मान लीजिए दोस्तों ये अपना एक पिलर है, अपना एक कॉलम बना हुआ इस प्रकार से। नीचे का दोस्तों इस प्रकार से हम बेस बनाते हैं ये वाला, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अपना जो कॉलम है उसकी लेंथ स्टार्ट होती है।
तो दोस्तों यहाँ से लेके खड्डे से लेके इतना तीन से चार फीट का जो अपना लेंथ आता है दोस्तों, ये आता है दोस्तों तीन से चार फीट का अपने खड्डे के अंदर अंदर। उसके बाद दोस्तों तीन से चार फीट का लेंथ पार करके अपना ज़मीन के बराबर आ जाता है। उसके बाद दोस्तों होता क्या है कि ज़मीन के बराबर आने के बाद अपना इतना पेडी लेवल, अपना मकान का जो कुर्सी है इतना ऊंचा हम रखते हैं। उसके बाद दोस्तों कुर्सी तक आने के बाद अपना जो मकान का हाइट हम रखते हैं दस से ग्यारह फीट का नॉर्मली, वो हम कवर कर पाते हैं इस प्रकार से, ठीक है। जो कि दोस्तों यहाँ से लेके यहाँ तक का लेंथ हो जाता है टोटल अपना अट्ठारह फीट का, ठीक। इस प्रकार से दोस्तों कॉलम का लेंथ अपना बनता है अठारह फीट में। दोस्तों कॉलम की संख्या चाहे आपकी कम हो या फिर ज़्यादा हो तो दोस्तों ज़्यादा कुछ विशेष आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। दोस्तों ये एक पंद्रह बाय पचास का प्लाट है। इसमें जैसे कि कॉलम एक यहाँ आ रहा है, एक यहाँ आ रहा है, बीच में लगभग दोस्तों अपना पाँच छः फीट का गलियारा रहने वाला है, जहाँ कॉलम की कोई विशेष आवश्यकता नहीं होती है अपनी। ये गैप दोस्तों ज़्यादा नहीं होता है, पंद्रह फीट का ही है। यहाँ से यहाँ तक हम बीम प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। और खड़े कॉलम यहाँ पर और यहाँ पर अपने आ जाते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से दोस्तों मैंने पाँच इस लाइन का और पाँच इस लाइन का दस कॉलम का कैलकुलेशन किया है। दोस्तों यदि आपके सात सौ पचास sqft में कॉलम की संख्या ज़्यादा आ रही है तो आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है दोस्तों। आप मुझे कमेंट में बता दीजिएगा कि आपके सात सौ पचास sqft में लगभग इतने खड़े कॉलम आ रहे हैं। तो दोस्तों मैं तुरंत ही आपका जो कॉलम बनेगा उसका सरिया कैलकुलेशन करके बता दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों इस हिसाब से हम बात कर लेते हैं प्लिंथ बीम का, यानी कि जो नीचे का चौकड़ी हम भर रहे हैं वो कितना अपना फीट में बन रहा है। तो जैसे कि दोस्तों पचास फीट का तो ये आ रहा है, पचास फीट का दोस्तों ये आएगा। इसके बाद दोस्तों में अपना गलियारा आएगा छः से सात फीट का लगभग, पाँच से छः फीट का लगभग। तो पचास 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 यानी कि पचास पचास फीट के तीन बन रहे हैं, जो कि दोस्तों डेढ़ सौ फीट अपना बनता है। प्लस करेंगे हम पंद्रह फीट का एक दो तीन चार पाँच, यानी कि पंद्रह पाँच पिचहत्तर लगभग ये अपना आ रहा है। दोनों को जोड़ते हैं तो ये हो जाता है दोस्तों दो सौ पच्चीस फीट, यानी कि दोस्तों नीचे का जो ये पूरा चौकड़ी अपना बन रहा है अपने सात सौ पचास sqft के मकान में दो सौ पच्चीस फीट बनता है। बात कर लेते हैं दोस्तों टॉप बीम का इतना बनेगा, यानी अपने मकान की हाइट के बाद जो हम बीम प्रोवाइड करते हैं उसकी मैं बात करूं तो दोस्तों जितना अपना प्लिंथ बीम बनेगा सेम लगभग उतना ही रहेगा। लेकिन दोस्तों इसमें होता क्या है कि जिस ओर दरवाज़ा होता है, खिड़की होता है, या फिर अपना जिस ओर मेन रास्ता होता है उस ओर तीन तीन फीट का छज्जा निकालते हैं, जो कि दोस्तों बन जाता है तीन और तीन छः, जो कि दोस्तों जोड़ने पर अपना बनेगा दो सौ चौंतीस फीट, ठीक है। इस हिसाब से दोस्तों बात कर लेते हैं फाउंडेशन का। दोस्तों इसमें अपने इतने बड़े वर्क में जो छः फीट का मैंने लेंथ बताया है इसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं ताकि आपको ध्यान में रहे कि इस प्रकार से भी कहीं ना कहीं अपने मकान का वर्क होता है।
आगे बात कर लेते हैं दोस्तों फाउंडेशन का, यानी जो इस प्रकार से कॉलम खड़ा करेंगे और ये जो बना है दोस्तों अपना फाउंडेशन बोलते हैं इसमें। इसका नॉर्मली अगर साइज़ की बात करें दोस्तों तीन बाय तीन का हम रखते हैं, स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करें तो दोस्तों ये नौ स्क्वायर फीट अपना होता है। एक कॉलम के नीचे का जो फाउंडेशन का वर्क हो रहा है दोस्तों नौ स्क्वायर फीट अपना बन रहा है। तो नौ में मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों, जो अपने कॉलम आ रहे हैं दस, तो ये हो जाता है दोस्तों नब्बे स्क्वायर फीट, ठीक है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं अपना स्लैब यानी छत कितना स्क्वायर फीट अपना बनेगा 750 स्क्वायर फीट के प्लाट में। तो जैसे कि दोस्तों अपना जो ये प्लाट मैंने आपको बताया है समझाने के लिए जो साइज़ ली है इसमें पंद्रह बाई पचास का बन रहा है, ठीक है। और अपना जो छत का एरिया बनेगा दोस्तों, जैसे कि हमने तीन फीट का हिस्सा इसमें ऐड कर लिया है तो तिरपन अपना हो जाता है। गुणा करेंगे तो दोस्तों ये अपना जो छत बनेगा सात सौ पचानवे स्क्वायर फीट दोस्तों अपना छत बनेगा, ठीक है। अब दोस्तों जैसे कि हम देख पा रहे हैं अपने 700 स्क्वायर फीट के मकान को कंप्लीट करने में इतना अपना वर्क होगा, जिसमें दोस्तों अपने को स्टील की स्टील की रिक्वायरमेंट रहेगी। एक बार इस कार्य को हम जोड़ भी लेते हैं तो कॉलम प्लिंथ बीम टॉप बीम इसको एक जोड़ेंगे, क्योंकि इसमें जो सरिया हम लगाते हैं वो प्लस रिंग के साथ रिंग का जो सरिया भी इसमें ऐड होता है तो वो इसमें एक कर लेते हैं। और फाउंडेशन और स्लैब का जो वर्क होता है इसमें कुछ विशेष स्टील जो कि आठ एम का जो सरिया हम यूज़ करते हैं उसकी कुछ आवश्यकता नहीं होती है, तो इसको हम एक जोड़ लेते हैं। तो column plinth beam top beam अगर हम जोड़े दोस्तों तो लगभग अपने 750 स्क्वायर फीट के मकान में छः सौ उनचालीस हो रहा है। राउंड फिगर में दोस्तों 640 फीट हम इसको कर लेते हैं। और स्लैब प्लस फाउंडेशन फाउंडेशन का वर्क जोड़े तो ये और ये, तो ये हो जाता है दोस्तों अपना इसमें आठ सौ पचानवे। राउंड फिगर में दोस्तों इसको भी हम 900 स्क्वायर फीट कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हमने देख ही लिया है कि लगभग अपने 750 स्क्वायर फीट के मकान में 640 फीट तो कॉलम भी बन रहे हैं, प्लस अपना स्लैब प्लस फाउंडेशन का वर्क हो रहा है 900 स्क्वायर फीट में। अब दोस्तों हम देख लेते हैं कि इतना इतना अगर हमारा वर्क हो रहा है तो लगभग कितना सरिया अपने लगेगा। तो सर्वप्रथम दोस्तों हम बात करते हैं जैसे कि एक कॉलम हो एक बीम हो, जिसमें दोस्तों हम छः नग प्रोवाइड करते हैं। कैसे करते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो मान लीजिए दोस्तों ये अपना एक पिलर है, अपना एक बीम है, जिसमें दोस्तों हम अपना सरिया प्रोवाइड करते हैं। एक यहाँ करते हैं दोस्तों कोने में, एक यहाँ करते हैं, एक यहाँ करते हैं और एक यहाँ करते हैं, और दो और दोस्तों एक यहाँ पर करते हैं और एक यहाँ करते हैं, ठीक है। इसकी जगह दोस्तों आप यहाँ पर भी कर सकते हैं, एक यहाँ पर भी आप कर सकते हैं। दोस्तों इसमें मैं आपको बता रहा हूँ जो छः सर छः सरिये हम लगा रहे हैं, इसमें जो चार सरिये हम लगाएंगे वो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ बारह एम एम के चार नग, ठीक है। और इसमें जो दो सरिये हम लगा रहे हैं वो दस एम एम के दो नग के हिसाब से बताऊँ। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि भाई मेरे अपने मकान में फुल छः नग में बारह एम के लगाऊँ, छः छड़ में बारह एम के लगाऊँ, तो भी मैं आपको बताऊँगा कि आपके बारह एम के छः नग के हिसाब से कितना आपके सरिया लगेगा। तो देख लेते हैं। तो सर्वप्रथम दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ बारह एम एम का चार नग के हिसाब से, जिसमें दोस्तों आपके जो सरिया लगेगा वह छः क्विंटल पचास किलोग्राम लगेगा। दोस्तों ये चार नग के हिसाब से है, ठीक है। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि दो नग इसमें मैं ऐड करूं तो दोस्तों आपको तीन क्विंटल बीस किलोग्राम दोस्तों आपके सरिया लगेगा। दोनों को जोड़ते हैं तो छः नग के हिसाब से दोस्तों आपको नौ क्विंटल सत्तर किलोग्राम दोस्तों आपके सरिया लगेगा अपने कॉलम बीम के लिए सात सौ पचास स्क्वायर फीट के मकान में। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि भाई मैं तो अपने दस एम का दो सरिया और बारह एम का चार सरिया लगाना चाहता हूं, तो इस स्थिति में दोस्तों आपके दस एम का सरिया लगेगा दो क्विंटल पच्चीस किलोग्राम, ठीक है। और दोस्तों इसका और इसका कंपेयर करें तो कुछ ज़्यादा बड़ा इसमें अंतर देखने को नहीं आता है, मात्र लगभग एक क्विंटल यानी कि सौ के जी का अंतर आपको आता है, ठीक है। तो इस हिसाब से दोस्तों दस एम का सरिया लगेगा दो छड़ के हिसाब से दो क्विंटल पच्चीस किलोग्राम। बात कर लेते हैं दोस्तों रिंग का जो हम सरिया लगाते हैं, ठीक है, वो उसमें कितना लगेगा। तो दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, रिंग का जो साइज़ हम बनाते हैं दो तरह से बनाते हैं। एक बनाते हैं दोस्तों छः दस का रिंग, एक बनाते हैं दोस्तों छः चौदह का रिंग। छः दस का रिंग कहाँ लगता है और छः चौदह का रिंग कहाँ लगता है मैं आपको बताता हूँ। छः दस का रिंग दोस्तों अपने खड़े कॉलम में लगता है ज़्यादातर, और नीचे का जो प्लेट बीम है उसमें लगता है। और छः चौदह का जो रिंग हम लगाते हैं दोस्तों वह लगता है अपने टॉप बीम में, ठीक है, जो कि बहुत से ठेकेदार मिस्त्री लोग लगाते हैं बहुत सी जगह पर। आपके यहाँ लगाते हैं या नहीं लगाते मुझे कमेंट में जरूर बताएगा दोस्तों। तो छः दस की रिंग के हिसाब से दोस्तों इसमें आपका सरिया लगेगा दो क्विंटल साठ किलोग्राम दोस्तों आपके सरिया लगेगा। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आपके टॉप बीम में छः चौदह की रिंग प्रोवाइड करें ठेकेदार मिस्त्री, या आप करवाना चाहते हैं, तो इस स्थिति में दोस्तों आपकी जो सरिया लगेगा छः चौदह की रिंग की स्थिति में छः एक क्विंटल दस किलोग्राम, ठीक है। इस प्रकार से दोस्तों अपना जो सात सौ पचास स्क्वायर फीट का मकान हम बना रहे हैं तो इतना लगभग अपना सरिया लग रहा है। एक बार इसको जोड़ भी लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि दस एम का लग रहा है अपना छः क्विंटल पचास किलोग्राम, दोस्तों मैं चार नग के हिसाब से इसमें ऐड कर रहा हूँ। ये एक्स्ट्रा है दोस्तों, आप चाहे तो जोड़ भी सकते हैं। दस एम का दोस्तों दो क्विंटल पच्चीस पच्चीस किलोग्राम दोस्तों दो नग के हिसाब से मैं ऐड कर रहा हूँ। प्लस दोस्तों जो छत का जो जो छत का जो सरिया हम लगाते हैं फुल ही दस एम का लगाते हैं, तो वो भी मैं इसमें ऐड करूँ तो लगभग दोस्तों आपके इसमें छत सहित नौ क्विंटल सरिया आपके लगेगा दस एम का। रिंग का सरिया दोस्तों इसमें मैं ये जोड़ रहा हूँ, ये एक्स्ट्रा है, आप चाहे तो जोड़ भी सकते हैं दोस्तों। तो दो साठ अपना ये हो जाता है। सभी जोड़ते हैं तो लगभग दोस्तों आपके अट्ठारह क्विंटल दस किलोग्राम टोटल सरिया लगेगा। और आज का भाव चल रहा है दोस्तों पैंसठ का, अगर मल्टीप्लाई करें दोस्तों तो आपके सात सौ पचास स्क्वायर फीट के एक मकान को कंप्लीट करने में एक लाख सत्रह हज़ार छः सौ पचास रुपये का सरिया आपके बनने वाला है। दोस्तों यदि आपको वीडियो में जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।